बच्चों, हम चैप्टर पढ़ रहे हैं If I Were You. हमने जान लिया है इंट्रूडर का प्लान, घुसपैठिए ने क्या प्लान किया है कि वो जेरार्ड को मार देगा और उसकी जगह पे उसकी ज़िंदगी जिएगा उसी के पैसे से। चलो जानते हैं जेरार्ड ने अपनी चतुराई से किस प्रकार से पीछा छुड़वाया है इस घुसपैठिए से। करें इस भाग की शुरुआत। जेरार्ड ने कहा, you are not particularly decorative. तो जब इंट्रूडर ने जेरार्ड को कहा कि खड़े हो और मुझे देखो, तब जेरार्ड ने बोला कि तुम विशेष रूप से डेकोरेटिव नहीं हो, सुंदर नहीं हो। तो इंट्रूडर ने कहा, नहीं, well that goes for you too, पर ये बात तो तुम्हारे ऊपर भी लागू होती है। I have only got to wear specs, मेरे को तो केवल चश्मे पहनने हैं, and I will be enough like you to get away with it, और मैं काफ़ी हद तक तुम्हारे जितना जैसा हो जाऊंगा कि मैं इन सारी चीज़ों से बच सकूं। तो जेरार्ड ने कहा, what about your clothes, तुम्हारे कपड़ों का क्या? They let you down if you if you are not careful. बच्चों ये अलग शब्द है, है ना? तो जेरार्ड ने बोला है कि तुम्हारे कपड़ों का क्या, ये तुम्हें क्या कर देंगे, let down कर देंगे अगर तुमने सावधानी नहीं बरती तो। तो इंट्रूडर ने कहा, that will be alright, ये भी ठीक रहेगा। Yours will fit me fine, तुम्हारे कपड़े मुझे सही रूप से क्या हो जाएंगे, फिट हो जाएंगे। तो जेरार्ड ने कहा, that is extremely interesting. बच्चों अभी भी इतना कुछ जेरार्ड को बता दिया इंट्रूडर ने, फिर भी जेरार्ड बिल्कुल शांत है और उसने क्या बोला कि ये तो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, दिलचस्प है। But you seem to miss the point of my remark, पर मेरी वो जो टिप्पणी थी उसका जो मुख्य बिंदु था तुमने उसे मिस कर दिया, यानी कि तुमने उस पर ध्यान नहीं दिया। तो बच्चों क्या था उसका मुख्य बिंदु, अभी जानते हैं। पहले देखते हैं मीनिंग्स। सबसे पहले है पर्टिकुलरली, पर्टिकुलरली यानी कि विशेष रूप से। फिर है डेकोरेटिव, डेकोरेटिव यानी कि सुंदर। एक्सट्रीमली यानी कि बहुत, और इंटरेस्टिंग यानी कि दिलचस्प। I said you were luckier than most melodramatic villains. तो जेरार्ड अब अपनी बात की व्याख्या कर रहा है, अपनी उस टिप्पणी की, कि भाई मैंने तुम्हें कहा था कि तुम बहुत ज़्यादा किस्मत वाले हो ज़्यादातर मेलोड्रामेटिक अति नाटकीय खलनायकों से। It was not a tribute to your intelligence, और ये तुम्हारी बुद्धिमत्ता की प्रशंसा नहीं थी। You won't kill me for a very good reason, और एक बहुत अच्छे कारण से तुम मेरी हत्या नहीं करोगे। तो बच्चों जेरार्ड को लगता है इंट्रूडर उसकी हत्या नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा अभी जानते हैं, देखिए। तो इंट्रूडर ने कहा, so that's what you think, तो तुम ऐसा सोचते हो। जेरार्ड ने कहा, you let me go and thank God you didn't shoot sooner, तुम मुझे जाने दोगे और तुम भगवान का शुक्रिया अदा करोगे कि तुमने मुझे पहले गोली नहीं मारी। तो इंट्रूडर ने कहा, come on, what's on your mind, चलो मुझे बताओ तुम्हारे दिमाग में क्या है। बेटर बी क्विक, पर शीघ्र करो। This conversation bores मी, ये जो कॉन्वर्जेशन है, ये जो बातचीत है, मुझे बोर कर रही है, उबा रही है।
जेरार्ड ने कहा, your idea is to elude the killing me and taking on my identity. तो तुम्हारा जो विचार है वो है मुझ बचना मेरी हत्या करके and taking on my identity और मेरी पहचान ले लेना। तो बच्चों इस सवाल का जवाब तो हम जानते हैं, इंट्रूडर ने यही तो विचार किया है, पर जेरार्ड ने इस सवाल को क्यों किया है और ऐसा क्या कारण है कि इंट्रूडर नहीं मारेगा उसको, अभी जानते हैं। यहाँ पे हम पहले देखेंगे मीनिंग्स कौन-कौन से हैं। तो देखिए सबसे पहला है रिमार्क। रिमार्क यानी कि टिप्पणी। फिर है लकियर। लकियर यानी कि भाग्यशाली। मेलोड्रामेटिक यानी कि अति नाटकीय। विलन्स यानी कि खलनायक। ट्रिब्यूट मतलब श्रद्धांजलि या फिर प्रशंसा। इंटेलिजेंस मतलब बुद्धिमत्ता। क्विक यानी कि शीघ्र। कॉन्वर्जेशन मतलब बातचीत। और बोर्स यानी कि उबा देना। इल्यूड यानी कि बचना। तो बच्चों अभी भी क्या कर रहा है जेरार्ड, वो बिल्कुल शांत है और वो ये बता रहा है उस इंट्रूडर को कि तुम मेरी हत्या नहीं करोगे क्योंकि इसका एक बहुत अच्छा कारण है। इंट्रूडर ने कहा, yes I like the idea, कि हाँ मुझे ये विचार पसंद है। जेरार्ड ने कहा, but are you sure it's going to help you, क्या तुम इस बात के लिए श्योर हो, निश्चित हो कि ये जो विचार है तुम्हारी मदद करेगा? इंट्रूडर ने कहा, now listen here, अब मेरी बात सुनो। I have got this all planned, मैंने सब कुछ योजनाबद्ध कर लिया है। I did a job in town, मैं एक नगर में नौकरी करता था। थिंग्स वेंट रॉन्ग, और कुछ चीज़ें गलत हो गई। And I killed a cop, और मैंने एक पुलिस वाले की हत्या कर दी। Since then I have done nothing but dodge, और तब से मैंने कुछ नहीं किया सिवाय चकमा देने के। जेरार्ड ने कहा, and this is where dodging has brought you, और यहाँ पर तुम्हें ले आई है ये डॉजिंग, चकमा देना। तो बच्चों ऐसा क्यों कह रहा है जेरार्ड, अभी जानते हैं। देखिए पहले देखते हैं आइडेंटिटी का मतलब। आइडेंटिटी का मतलब पहचान, और प्लान्ड यानी कि योजनाबद्ध, डॉज यानी कि चकमा। तो इंट्रूडर ने कहा, it brought me to Aylesbury, ये मुझे आइल्सबरी लेके आई। That's where I saw you in the car, और यहीं पर मैंने तुम्हें कार में देखा। Two other people saw you, दो और लोगों ने तुम्हें देखा। एंड स्टार्टेड टू टॉक, और उन लोगों ने बोलना शुरू किया। आई लिसन्ड, मैंने उनकी बात सुनी। It looks like you are a bit queer, ऐसा लगता है कि तुम बहुत ज़्यादा क्वियर हो, विचित्र हो। Kind of a mystery man, एक रहस्यमय व्यक्ति जैसे। तो बच्चों इंट्रूडर ने कुछ सुना दो लोगों के बा-, दो लोगों को बात करते हुए इस जेरार्ड के बारे में, और क्या पता चल गया इसको कि जो जेरार्ड है ये एक बहुत रहस्यमय व्यक्ति है। जेरार्ड ने कहा, a mystery which I propose to explain, कि हाँ मिस्ट्री तो है, रहस्य तो है, पर ये एक ऐसा रहस्य है जो कि मैं प्रस्ताव दे रहा हूँ तुम्हें कि मैं उसे तुम्हें समझा पाऊँ। तो जेरार्ड बोल रहा है कि भाई एक कारण है कि मैं इतना रहस्यमय हूँ।
और वो जो कारण है वो मैं तुम्हें समझाना चाहता हूँ। इंट्रूडर डिसरिगार्डिंग हिम, इंट्रूडर ने इस जेरार्ड की इस समझाने वाली बात की अवहेलना करते हुए कहा, यू फोन योर ऑर्डर्स, तुम अपने जो ऑर्डर हैं वो फ़ोन पे देते हो, and sometimes you go away suddenly, और कई बार तुम अचानक चले जाते हो, and come back just the same, और अचानक ही आ जाते हो। तो ऐसा क्या काम करता है बच्चों जेरार्ड, अभी जानते हैं। ये देखते हैं पहले कि लिसन का मतलब क्या होता है। लिसन यानी कि सुना, क्वेयर यानी कि विचित्र, मिस्ट्री मतलब रहस्यमय, प्रपोज मतलब प्रस्ताव देना, एक्सप्लेन यानी कि समझाना, डिसरिगार्डिंग यानी कि अवहेलना करते हुए, सडनली मतलब अचानक। Those are just the things I want to do. और जो ये तुम काम करते हो ना, फ़ोन पे ऑर्डर देना, अचानक गायब हो जाना, अचानक से आ जाना, यही वो चीज़ें हैं जो मैं करना चाहता हूँ। Hearing about you was one of my luckiest break. तुम्हारे बारे में सुनना मेरे लिए सबसे भाग्यशाली ब्रेक था, अवसर था। जेरार्ड ने कहा, Apparently you haven't the intelligence to ask why I am invested in this cloak of mystery. तो जेरार्ड ने क्या बोला है बच्चों, बहुत चतुर है ये व्यक्ति। उसने बोला है कि स्पष्टता से तुम्हारे अंदर वो बुद्धिमत्ता नहीं है कि पूछने की कि मैं क्यों, मैंने क्यों ये वस्त्र पहने हुए हैं इस चोगे के मिस्ट्री में, रहस्य में, यानी कि रहस्य का ये चोगा मैंने क्यों पहना हुआ है, तुम्हारे अंदर ये प्रश्न पूछने की बुद्धिमत्ता नहीं है। इंट्रूडर ने कहा, प्रिपेयरिंग टू शूट। इंट्रूडर क्या कर रहा था, गोली मारने को तैयार होते हुए बोला, एज I said before, जैसा कि मैंने तुम्हें पहले बोला है, दिस कॉन्वर्जेशन बोर्स मी, ये जो बातचीत है इससे मैं ऊब रहा हूँ। जेरार्ड ने कहा, डोंट बी अ फूल, मूर्ख मत बनो। If you shoot you will hang for sure, अगर तुमने गोली मार दी तो तुम्हें फांसी हो जाएगी निश्चित रूप से। इफ नॉट एज योरसेल्फ, अगर तुम्हें तुम्हारी रूप से फांसी नहीं हुई, then as a Vincent Charles Gerard, तो तुम्हें फांसी मिलेगी विंसेंट चार्ल्स जेरार्ड के रूप में। तो मतलब बच्चों, ये जो इंट्रूडर था ना, जिसे लग रहा था कि भाई जेरार्ड तो बहुत ही अच्छा व्यक्ति है, ऐसा कुछ नहीं है, ये इसने जेरार्ड ने बोला है कि अगर तुम्हें फांसी तुम्हारे नाम से नहीं हुई तो तुम्हें फांसी निश्चित रूप से हो जाएगी मेरे नाम से, यानी कि विंसेंट चार्ल्स जेरार्ड के नाम से। और क्यों होगी भाई फांसी? क्योंकि इस व्यक्ति का इरादा क्या है, जेरार्ड को मार के उसका नाम, उसकी पहचान लेने का। तो जाने यहाँ पे क्या क्या मीनिंग्स हैं, देखिए। पहला है लकीएस्ट, लकीएस्ट यानी कि भाग्यशाली। फिर है अपेरेंटली, अपेरेंटली यानी कि स्पष्टतया। इंटेलिजेंस यानी कि बुद्धिमत्ता। इन्वेस्टेड यानी कि वस्त्र पहना।
क्लोक मतलब चोगा, मिस्ट्री यानी कि रहस्य, कॉन्वर्जेशन यानी कि बातचीत, हैंग यानी कि फांसी देना। तो बच्चों जाने कि जेरार्ड ने ऐसा क्या किया है कि उस इंट्रूडर को फांसी हो जाएगी अगर उसने जेरार्ड को मार दिया और उसकी पहचान ले ली तो। What is this? Intruder ने पूछा, ये क्या है? जेरार्ड ने कहा, this is your big surprise, ये तुम्हारे लिए एक बहुत बड़ा आश्चर्य है। I said you wouldn't kill me and I was right. मैंने तुम्हें बोला था कि तुम मुझे नहीं मारोगे और मैं बिल्कुल सही था। Why do you think I am here today and gone tomorrow? तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि मैं क्यों एक दिन यहाँ होता हूँ और अगले दिन चला जाता हूँ? और नेवर सी ट्रेड्स पीपल, और मैं कभी नहीं मिलता ट्रेड्स पीपल से, व्यापारियों से। You say my habits would suit you, तुम कहते हो कि मेरी जो आदतें हैं वो तुम्हें सूट करेंगी, तुम्हारे लिए अनुकूल रहेंगी। You are a crook, तुम एक बदमाश हो। Do you think I am a Sunday school teacher? तुम्हें क्या लगता है मैं एक संडे स्कूल टीचर हूँ? यानी बच्चों जेरार्ड बोल रहा है कि मैं एक संडे स्कूल टीचर जितना, अध्यापक जितना शरीफ नहीं हूँ। तुम तो बदमाश हो ही, लेकिन मैं भी बहुत बदमाश हूँ। इसी कारण से मैं एक दिन यहाँ होता हूँ, एक दिन नहीं होता, और मैं कभी व्यापारियों से नहीं मिलता। The game's up as far as I am concerned, जहाँ तक कि मैं संबंधित हूँ तो ये जो खेल है ये समाप्त हो गया है। थिंग्स वेंट रॉन्ग, कुछ चीज़ें गलत हो गई। विथ मी, मेरे साथ। तो बच्चों क्या गलत हुई, क्या करता है ये जेरार्ड असल में, अभी जानते हैं। देखिए पहले देखते हैं सरप्राइज का मतलब। सरप्राइज यानी कि आश्चर्य, हैबिट्स यानी कि आदतें, सूट यानी कि अनुकूल होना, क्रुक यानी कि बदमाश, कंसर्न यानी कि संबंधित होना, और रॉन्ग यानी कि गलत। I said it with bullets and got away. और मैंने क्या किया, मेरे साथ कुछ चीज़ें गलत हो गई और मैंने गोलियां चला दी और मैं वहाँ से भाग निकला। अनफॉर्चुनेटली, दुर्भाग्यवश, they got one of my man, उन लोगों ने पकड़ लिया मेरे एक आदमी को। And found things the fool should have burn, और उन लोगों को वो चीज़ मिल गई जो कि उस बेवकूफ़ को यानी कि मेरे उस आदमी को जला देनी चाहिए थी। Tonight I am expecting trouble, आज रात मैं अपेक्षा कर रहा हूँ, उम्मीद कर रहा हूँ मुसीबत की। My bags packed, ready to clear off, there it is, और मेरा सामान भी मैंने बांध लिया है भागने के लिए। Intruder, it's a bag all right and this is a gun all right. Intruder ने कहा वो एक बैग है, ठीक है, और ये मेरे पास बंदूक है, ठीक है। व्हाट्स ऑल दिस, अब ये सब क्या है? जेरार्ड ने कहा That's a disguise outfit, कि ये जो है एक डिस्गाइज का वेश बदलने का आउटफिट है, वस्त्र है। फॉल्स मुस्टैशेस, नकली मूछें एंड what not, और बहुत कुछ। Now do you believe me, तो क्या अब तुम मेरा यकीन करते हो? इंट्रूडर ने क्या कहा? म्यूजिंगली, सोचते हुए। I don't know, मुझे नहीं पता। तो बच्चों वो इंट्रूडर जो अभी तक मारने का सोच रहा था, जो बिल्कुल निश्चित था कि वो इसको जेरार्ड को मार देगा और उसकी जगह ले लेगा, वो सोच में पड़ गया है कि भाई शायद जेरार्ड के साथ में कुछ आज रात गलत होने वाला है और अगर मैंने इसे मार दिया और इसकी जगह ले ली तो मेरे साथ ही वो चीज़ हो जाएगी। तो क्या-क्या शब्द है यहाँ पे देखिए, रिवाइज करते हैं। सबसे पहला है अनफॉर्चुनेटली। अनफॉर्चुनेटली यानी कि दुर्भाग्यवश, एक्सपेक्टिंग यानी कि उम्मीद करते हुए, ट्रबल यानी कि मुसीबत, पैक्ड यानी कि सामान बांधना, डिस्गाइज यानी कि वेश बदलना, आउटफिट मतलब वस्त्र, फॉल्स यानी कि नकली, मुस्टैचेस यानी कि मूछें, बिलीव मतलब यकीन और म्यूजिंगली यानी कि सोचते हुए। तो इंट्रूडर अब सोच में पड़ गया है कि भाई यकीन करूं या ना करूं। फिर जेरार्ड ने कहा, for God sakes clear that muddled head of yours and let's go. और जल्दी में जेरार्ड ने क्या बोला है, भगवान के खातिर क्लियर करो, साफ करो अपने उस अव्यवस्थित, मडल्ड यानी अव्यवस्थित दिमाग को और चलो यहाँ से। Come with me in the car, मेरे साथ कार में चलो। I can use you, मैं तुम्हारा इस्तेमाल कर सकता हूँ। तो बच्चों पहले क्या हो रहा था, जेरार्ड बिल्कुल शांत था, लेकिन अब क्या हो गया है, उसको पता है उसके लिए मुसीबत आ रही है, इसलिए उसने जल्दी करनी शुरू कर दी कि अब चलो यहाँ से, निकलो यहाँ से। If you find it's a frame, अगर तुम्हें लगे कि एक फ्रेम है यानी कि एक छल है, you have got me in the car, मैं तुम्हारे साथ कार में ही हूँ, and you have still got your gun, और तुम्हारे पास बंदूक है। इंट्रूडर ने कहा, मे बी ऑल राइट, शायद तुम ठीक हो। जेरार्ड ने कहा, then don't waste time, तो समय बर्बाद मत करो। Goes and picks up a hat and bag. और बहुत जल्दी में बच्चों जेरार्ड, उसको लग रहा है कि भाई उसके लिए क्या आ रही है, एक मुसीबत आ रही है, कुछ लोग उसको पकड़ने और मारने आ रहे हैं। तो जेरार्ड ने क्या किया, वो जल्दी से गया, अपना बैग और हैट उठाई। तो इंट्रूडर ने कहा, careful boss, I am watching you, सावधानी से मैं तुम्हें देख रहा हूँ। तो बच्चों यहाँ पे एक ही शब्द है, वो है मडल, जिसका मतलब होता है अव्यवस्थित। फिर जेरार्ड ने कहा, I have a I have got a man posted on the main road, कि मैंने एक आदमी को लगा दिया है मुख्य सड़क पर। He'll ring up if he sees the police, वो क्या कर देगा, फ़ोन कर देगा अगर वो पुलिस को देखता है तो। But I don't want to leave, पर मैं यहाँ से जाना नहीं चाहता। टेलीफोन बेल रिंग्स, तभी क्या होता है भाई, बहुत जल्दी है इन लोगों को निकलने की, क्योंकि दोनों को ही फांसी के लिए क्या होने वाला है, पुलिस ढूंढ रही है और पुलिस आ रही है अब जेरार्ड के घर। इतने में क्या होता है, टेलीफोन की घंटी बजती है।
Come on, they are after us. और क्या बोलता है जेरार्ड, चलो वो हमारे पीछे हैं। Through here straight to the garage, यहाँ से सीधा गैराज में चलो। यानी कि एक रास्ता दिखाया जेरार्ड ने उस इंट्रूडर को। तो इंट्रूडर ने कहा, how do I know that you are telling the truth, मैं कैसे मान लूँ कि तुम सच बोल रहे हो। जेरार्ड ने कहा, ओह don't be a fool, तुम मूर्ख मत बनो। लुक फॉर योरसेल्फ, तुम खुद देख लो। Gerard opens the door, Gerard ने क्या किया, दरवाजा खोला एंड स्टेप्स अवे, और पीछे हट गया। इंट्रूडर, वो जो घुसपैठिया था, leans forward to inspect it, वो आगे झुका जांच करने के लिए, निरीक्षण करने के लिए। With his sides towards Gerard, और उसकी साइड क्या थी, जेरार्ड की तरफ थी। But with the revolver ready, पर उसकी जो बंदूक थी वो तैयार थी। As he turns his head, जैसे ही इंट्रूडर मुड़ा, Gerard gives him a push into the cupboard, Gerard ने उसको एक अलमारी में धक्का दे दिया। Knocking the revolver out of his hand, गिराते हुए उस रिवॉल्वर को उस व्यक्ति के हाथ से। ही स्लैम्स द डोर, और जेरार्ड ने जोर से बंद कर दिया दरवाजा, एंड लॉक्स इट, और ताला लगा दिया। Picks up the revolver and goes to the phone, और फिर वो क्या करता है, उस रिवॉल्वर को उठाता है और फोन के पास जाता है। Where he stands with the gun pointed at the cupboard door, और जहां पर वो खड़ा रहता है उस कबर्ड की तरह बंदूक ताने हुए। Intruder rattles the door and shouts, intruder क्या करता है, खटखटाता है वो दरवाज़ा और चिल्लाता है, let me out of here, मुझे यहाँ से बाहर निकालो। तो बच्चों यहाँ पे क्या क्या मीनिंग्स पढ़े हैं देखिए। पहला है लीन्स, लीन्स यानी कि झुकना। फिर है फॉरवर्ड, फॉरवर्ड यानी कि आगे। इंस्पेक्ट मतलब निरीक्षण, स्लैम्स यानी कि जोर से बंद करना, और रैटल्स यानी कि खड़खड़ाना। तो बच्चों जेरार्ड चतुर तो है, उसके लिए तो मुसीबत आ रही है, पर उसने पहले इस इंट्रूडर से पीछा छुड़ाया। और कैसे छुड़वाया, उसने धक्का दे दिया उस इंट्रूडर को एक अलमारी में और अलमारी बंद कर दी। जेरार्ड हेलो, और साथ में अब क्या किया, जेरार्ड ने फ़ोन उठाया और कहा हेलो, यस स्पीकिंग, हाँ बोल रहा हूँ। Sorry I can't let you have the props in the time for rehearsal, मुझे माफ़ करना, मैं तुम्हें नाटक का ये सामान पूर्वाभ्यास के लिए नहीं दे सकता। I have had a spot of bother, मेरे को एक चीज़ मिली है क्वाइट अम्यूजिंग, जो कि काफ़ी ज़्यादा मनोरंजक है। I think I put it in my next play, मुझे लगता है कि मैं इसको अपने अगले नाटक में इस्तेमाल करूंगा। तो बच्चों इतनी देर से जेरार्ड ने क्या लग, बता दिया, भाई वो तो बता रहा था इंट्रूडर कि वो एक बदमाश है, उसके लिए उसके पीछे पुलिस है और इसी कारण से वो सामान बांध रहा था और उसने ऐसे कपड़े पहने थे। पर असल में वो क्या करता है बच्चों, वो एक नाटक करता है। और नाटक में होता क्या है बच्चों, वो ये बताता है कि भाई असल में मैं क्या करता हूँ, मैं एक नाटक लिखता हूँ और उसमें मैं एक्टिंग करता हूँ, अभिनय करता हूँ। फ़ोन पे वो यही बता रहा है और इससे हमें पता चल गया है।
I think I put it in my next play. Listen, can you tell your friend the sergeant to come up here at once? तो फिर उसने फ़ोन पे ही बोला कि सुनो, तुम्हारा जो मित्र है, जो सार्जेंट है, उसको क्या तुम कह सकते हो कि यहाँ पे आ जाए झट से? You will probably find him in the public bar. तुम्हें शायद वो मिलेगा पब्लिक बार में। तो बच्चों क्या क्या शब्द पढ़े हमने, देखिए। पहला है प्रॉप्स, प्रॉप्स यानी कि नाटक का सामान। फिर है रिहर्सल, रिहर्सल यानी कि पूर्वाभ्यास। अम्यूजिंग यानी कि मनोरंजक। तो बच्चों अच्छा लगा ना आपको ये नाटक? चलो इस नाटक को फिर से रिवाइज करते हैं कि क्या क्या हुआ। देखिए बच्चों, एक व्यक्ति है जेरार्ड जो अपने घर में क्या कर रहा है, सामान बांध रहा है, कहीं जाने की तैयारी करता है। तभी उसके घर में एक आ जाता है अजनबी। वो घुसपैठिया च-, चाहता क्या है, वो ये चाहता है कि वो जेरार्ड को मार दे और उसकी जगह, उसकी पहचान, उसकी धन दौलत, उसका घर सब कुछ लेके उसी तरीके से जैसे कि जेरार्ड अपना आराम से जीवन यापन कर रहा है वैसे करे। पर असल में जेरार्ड उसको बताता है कि वो तो एक बदमाश है जो कि भाई जिसको पकड़ने के लिए पुलिस आ रही है। और ये सुन के इंट्रूडर को क्या लगता है कि भाई यहाँ से भागने में ही भलाई है जेरार्ड के साथ। पर तभी जेरार्ड चतुराई से उस इंट्रूडर को अलमारी में बंद कर देता है और अंत में वो जब फ़ोन पे बात करता है तब हमें पता चलता है कि भाई ऐसा कुछ नहीं है, ना वो बदमाश है ना कोई बहुत खतरनाक व्यक्ति है, वो तो केवल नाटक लिखता है और अभिनय करता है। तो बच्चों अच्छा लगा ना आपको ये नाटक? अगले वीडियो में करेंगे हम इसी चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स। बने रहिएगा मेरे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में।